लड़की को कैसे लड़के पसंद होते हैं वो कैसे लड़कों को ढूंडती है। क्या चाहते हैं इस पर बोलने जाओंगा तो बहुत भड़ी किताब तयार हो जाएगी इसलिए हम इन सारी वातों को इग्णोर कर रहा हूँ लड़की क्या चाहती हैं इससे दो हिस्सों में समझा जा सकता है पहला बैपक और प्रतेक्शन और दूसरा है ब्रिस्तुत और अर्थपूर्ण अगर ब्रिस्तुत और अर्थपूर्ण तरीके से समझा जाए तो लड़की को उनके एज ग्रूप के हिसाब से समझना क्योंकि लड़कियां क्या चाहती है ये उसके सोभाव और परवरिश पर निर्भर करती है और लड़की की चाहत निर्भर करती है उसके आसपास के माहूल से कि लोग उसके साथ कैसा बैवहार करते है लड़की का परवरी सिमित होता है और उसके ब्यावहर उसके आसपास के माहौल की हिसाब से बदलता रहता है उसके आसपास के माहौल पर फोकस करना बड़ा ज़रूरी है इससे उसके पसंद नापसंद के जानकरे मिलती रहेगी अभी आप समझभा रहोंगे कि लड़की का पास जानना कितना ज़रूरी है लड़की का behavior की situation में कैसा होगा ये पहले के वीडियो में बता चुका हो और अब जो बताने वाला हो भी बहुत ज़रूरी है मैं पहला जो age group ले रहा हूँ वो है 14 से 18 इस age group की लड़कीया जातर school या junior college में जाती है इनको भी इनके life के बार में ज़्यादा जानकर नहीं होती और ये ज़्यादा मीडिया और internet से affected होते है ये ज़्यादा सोज विचाल नहीं करते ये लड़कीया बहुत ही ज़्यादा ambitious होती है जो वो चाहती है जल्दी मिलने वाला आसनी से मिलने वाला इनको ज़्यादा पसंद होता है और वे इनकार भी नहीं कर पाती ये relationship को लेकर बहुत ही ज़्यादा interested होती है इस age group की लड़कीया सपनों में जेती है ये वही लड़कीया है जो सपनों के राशकुमार का इंतिजार कर रही होती है ये ज़्यादा तर टीवी शोज से प्रभावित होती है और अपने जिन्दगी को भी टीवी शोज जैसा बनाना जाती है ये लड़कों में वो खासियाद ढूंटी है जो इन्होंने टीवी या मूवी में देखा होगा जैसे उनका हैरस्टाइल, उनके चलने का तरीका, बात करने का तरीका उनके देखने का तरीका, तरीका लड़की इन सारी बातों से इन बातों को नोटिस करती है इनको पता होता है कि भूत प्रेत कुछ भी नहीं होता पर इनको इस पर बात करना बहुत पसंद होता है यह कलपना से बाहर आना ही नहीं जाती जैसे लड़के नशा करके खो जाते है वैसे ही इन बातों से लड़किया खो जाती है याद रखना कभी लड़की से मत पूछना कि तुम्हें कैसा लड़का पसंद है तुम्हारे सपनों का राजकुमार कोन है या तुम्हें कैसा वाइफरेंड चाहिए और कभी ये अगर बताए कि मुझे ऐसा लड़का चाहिए या मेरा वाइफरेंड ऐसा होगा तो उसे seriously मतलो क्योंकि ये लड़किया खुद नहीं जानती कि इन्हें क्या चाहिए होता है वो सिर्फ ऐसा बता कर reaction चेक करती है कि आप क्या करते हो कभी इन लड़कियों के तारिफ मत करो बजाए इनके तारिफ करने के या ढूनने के कि वो क्या चाहती है उन्हें बताओ कि तुम क्या चाहते हो और उन्हें ये भी बताओ कि आपका choice बेटर है सिधे सिधे उनकी insert मत करो उन्हें ऐसा बताओ कि ZTV पर बहुत याचा serial है उसमें Aryan और साची एक जोड़ी बहुत जबरदस्त है मुझे सभी बोलता है मैं Aryan जैसा दिखता हूँ तबी से मैंने सोच लिया मुझे साची जैसा साची जैसी कोई लड़की चाहिए मेरे एभी में एक फ्रेंड है जो श्रद्दा कपूर के बहुत बड़ी प्यान है मैं मुझे उसके profile से पता चला मैंने उसे message किया श्रद्दा कपूर blue dress में बहुत प्यारी लगती है मुझे श्रद्दा कपूर बहुत पसंद है उस दिन तो उसने उस बात का कोई reaction नहीं दिया दो दिन बाद उसने अपना photo भेजा जो blue dress पहनी थी और वो भी बहुत प्यारी लग रहे थी बट मैं offline हो गया फिर दो दिन बाद online आया तो उसने पूछ लिया कि photo कैसा लगा मैंने का ठीक है उसे दिन उसने अपना number दिया और कहां मुझे मिलना जाती है उसके बाद जो हुआ वो इतना important नहीं है तुम अगर लड़की की तारिफ करते हो तो एक कतम पीछे अड़ जाती है लड़की अपने तारिफ सुनने के लिए कुछ भी कर सकती है तुमसे मिलना और number देना तो ये मामुली बात है तो security है कि लड़कीया कलपनाओं में जीना जाती है वो जानती है कि ये कलपनाओं है असले जिन्दी के से इसा कोई वास्ता नहीं है फिर भी वो बाहर नहीं आना जाती आपको आपने देखा होगा लड़कीया सपनों के राजकुमार का जिक्र करती है इसलिए बहुत बार लड़का लड़की उलच जाते हैं कि वो लड़ बैटते हैं दरसल उन्हें प्यार इश्क महबत का मतलब पता नहीं होता और ना ही वो रिलेशन को समझती है उन्हें बस अपने सपनों के दुनिया को पूरा करना होता है जो वो पहले से तयार कर चुकी है उसे बस एक ऐसा इंसन्स है जो उस दुनिया में फिट बैटता हो पर जाराता लड़के उन्हें सच्चा है समझाने में लगे हैं लड़कियों को ये अच्छाने लगता है कि कोई उनके सपनों को दुनिया को तोड़े तो करना क्या है लड़की को ये अकिन दिलाओ कि आप उनके दुनिया नहीं तोड़ोगे आप ही हो जो उनके सपनों के दुनिया का राचकुमार हो और देखना लड़की सद आपके साथ ही रहेगी